एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद ओ अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। उर्दू के मशहूर शायर अल्लामा इकबाल के इस शेर का अर्थ है कि महमूद गजनवी और उनके गुलाम अयाज जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते हैं तो दोनों एक ही लाइन में होते हैं, यानी ना तो उस समय कोई बादशाह होता है और ना ही कोई गुलाम। इकबाल इस शेर के जरिए यह बताने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम धर्म के सभी मानने वाले बराबर हैं और उनमें किसी प्रकार की कोई ऊंच नीच नहीं है। लेकिन क्या सच में मुस्लिम समाज ऐसा है जहां कोई जाति नहीं, कोई भेदभाव नहीं और सभी बराबर हैं? बहुत सारे लोगों को तो लगता है कि मुसलमानों में जाति के आधार पर कोई भेद ही नहीं है। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि मुसलमानों में भी जातियां तो हैं, लेकिन उनमें इतने गंभीर मतभेद नहीं हैं जितना कि हिंदुओं में है। लेकिन सच्चाई क्या है? आखिर मुसलमान समाज की संरचना कैसी है और क्या वहां भी समाज के सभी वर्गों के बीच रोटी बेटी का रिश्ता है? तो आइए इस वीडियो में इन्हीं कुछ सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर वन, मुसलमानों में कितनी जातियां हैं? सबसे पहली बात तो ये है कि बड़े-बड़े इस्लाम के जानकार और इस्लाम खुद ये कहता है कि इस्लाम में जात पात का कोई जगह ही नहीं है, सभी एक हैं और होना भी चाहिए। बट जमीनी सच्चाई कुछ और ही है। भारतीय मुसलमान मुख्यतः तीन जाति समूहों में बटा हुआ है। उन्हें ashraf, ajlaf और arjal कहा जाता है। ये जातियों के समूह हैं जिनके अंदर भी अलग-अलग जातियां शामिल हैं। हिंदुओं में जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र वर्ण होते हैं, वैसे ही ashraf, ajlaf और arjal को माना जाता है। राज्यसभा के पूर्व सांसद और pasmanda muslim आंदोलन के नेता अली अनवर अंसारी का कहना है कि ashraf, जो शरीफ या फिर कहें एक उच्च शब्द का बहुवचन है, जिसका एक बहुवचन सोरफा भी होता है, जिसमें बाहर से आए हुए अरबी, ईरानी, तुर्की, सैयद, शेख, मुगल, मिर्जा, पठान जैसी जातियां आती हैं जो शासक रही हैं। मुस्लिम समाज की इन जातियों की तुलना हिंदू की उच्च जातियों से की जाती है, जिनमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य शामिल है। दूसरा वर्ण है ajlaf. इसमें कहा जाता है कि बीच की जातियां शामिल हैं। इनकी एक बड़ी संख्या है जिनमें खास तौर पर अंसारी, मंसूरी, राइन, कुरैशी जैसी कई जातियां शामिल हैं। कुरैशी मीट का व्यापार करने वाले और अंसारी मुख्य रूप से कपड़ा बुनाई के पेशे से जुड़े होते हैं। हिंदुओं में उनकी तुलना यादव, कोयरी, कुर्मी जैसी जातियों से की जाती है। तीसरा वर्ण है arjal. इसमें हलालखोर, हवारी, रज्जाक जैसी जातियां शामिल है। हिंदुओं में मैला ढोने का काम करने वाले लोग मुस्लिम समाज में हलालखोर और कपड़ा धोने का काम करने वाले धोबी कहलाते हैं। ये हैं प्रोफेसर तनवीर फजल। ये बताते हैं कि arjal में वो लोग आते हैं जिनका पेशा हिंदुओं में अनुसूचित जाति के लोगों का होता है।
इन मुसलमान जातियों का पिछड़ापन आज भी हिंदुओं की समरूप जातियों जैसा ही है। ajlaf और arjal को सामूहिक रूप से पसमानदा, जिसका मीनिंग है जो पीछे रह गए कहा जाता है, जिसमें मुस्लिम धर्मावलंबी आदिवासी जैसे बन गुजर, तड़वी, भील, सेपिया, बकरवाल आते हैं। दलित में मेहतर, भक्को, नट, धोबी, हलालखोर, गोरकन और पिछड़ी जातियों में धुनिया, डफाली, तेली, बुनकर, कोरी आते हैं। मुसलमानों में भी लोग अपनी ही जाति देखकर शादी करना पसंद करते हैं। कुछ मुसलमान जातियों की कॉलोनी एक तरफ बनी हुई है तो कुछ मुसलमान जातियों की दूसरी तरफ। एग्जाम्पल में इस फुटेज को देखिए। ये जो दीवार आप रोड के बीचों बीच देख रहे हैं, ये कोई घर बनाने के लिए नहीं है। ये है दामोदरपुरी टोला का, जो पानापुर हवेली पंचायत मुजफ्फरपुर का है। ये छोटी कद की दीवार यहाँ रहने वाले मुसलमानों, शेख और अंसारी जात को अलग करता है। हालात ये है कि रोड पर बने इस दीवार के वजह से इस रोड से एक गाड़ी भी पार नहीं कर सकती। एक बीबीसी में दिए गए इंटरव्यू में प्रोफेसर इम्तियाज अहमद बताते हैं कि मुसलमानों में भी जाति प्रथा हिंदुओं की तरह ही काम करती है। विवाह और पेशे के अलावा मुसलमानों में अलग-अलग जातियों के रीति रिवाज भी अलग-अलग हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के संभल जिले में तुर्क लोधी मुसलमान रहते हैं और उनके बीच काफी तनाव रहता है और उनके अपने-अपने इलाके भी हैं। आपसी संबंधों पर राज्यसभा सांसद रहे अली अनवर अंसारी की राय थोड़ी अलग है। वे कहते हैं कि जीने से लेकर मरने तक मुसलमान जातियों में बटा हुआ है। शादी तो छोड़िए, रोटी बेटी का रिश्ता भी नहीं है, एक दो अपवाद को अगर छोड़ दें तो। वे कहते हैं कि जाति के आधार पर कई मस्जिदें बनाई गई हैं, गांव-गांव में जातियों के हिसाब से कब्रिस्तान भी बनाए गए हैं। हलालखोर, हवारी, रज्जाक जैसी मुस्लिम जातियों को सैयद, शेख, पठान जैसे जातियों के कब्रिस्तान में दफनाने की जगह नहीं दी जाती। सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुस्लिम समाज में नस्लवाद या फिर कहें कि जातिवाद ऊंच नीच किसी न किसी रूप में प्रचलित है। तुर्की में काली पगड़ी केवल सैयद ही बांध सकता है। भारत में भी ऐसा ही देखने को मिलता है। यमन के अखदाम जो सफाई कर्मी होते हैं उनके साथ अछूतों जैसा व्यवहार आम बात है। मुसलमानों के तीन बड़े देश तुर्की, सऊदी अरब और ईरान में सत्ता पर वर्चस्व क्रमशः तुर्क जनजाति, अरबी बधु और सैयद जाति का है। वो कहते हैं कि मस्जिद में जाति व्यवस्था लागू नहीं होती क्योंकि इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता। दिल्ली की कई मस्जिदों में ऐसी मुस्लिम जातियों के इमाम बने हुए हैं जो काफी पिछड़ी जाति से ताल्लुक रखते हैं। क्या मुसलमानों को आरक्षण मिलता है? तो सबसे पहले इनको सुनो।
से ये मालूम हो गया कि इस्लाम में ऊंच नीच नहीं, तो क्या इस्लाम में ओबीसी एसटी ये कास्ट है क्या? इस्लामिया में तमाम इंसान बराबर है। अगर हुकूमत कुछ ख़ास तबक़े के लोगों को कुछ रियायत देना चाहे।
ये हैं एडवोकेट फैज सैयद। ये कहते हैं कि इस्लाम में ऊंच नीच या कास्ट नहीं है, लेकिन ये ये भी कहते हैं कि किसी खास तबके को अगर सरकार से कोई बेनिफिट होता है तो वो उसे ले सकता है, लेकिन कोई गलत सर्टिफिकेट किसी कास्ट का बनाकर नहीं ले सकता, वो पाप है। तो अगर कास्ट नहीं है तो अलग कास्ट की सर्टिफिकेट बनाने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता।
इसका मतलब है कि जमीनी सच्चाई यही है जो सैयद साहब ने कहा। मुसलमानों में कोई जाति कितनी भी पिछड़ी हो, उसे अनुसूचित जाति का दर्जा नहीं मिलता है, लेकिन मुसलमानों की कुछ जातियों को ओबीसी आरक्षण का लाभ जरूर मिलता है। अगर देखा जाए तो संविधान के अनुच्छेद 341 के जरिए अनुसूचित जाति को आरक्षण मिलता है, लेकिन इसमें राष्ट्रपति का एक आदेश जुड़ा हुआ है। इसके तहत हिंदुओं में अछूत माने जाने वाली जातियों को ही इसका लाभ मिलेगा। बाद में इसमें दो बदलाव लाए गए, जिसके तहत मजहबी सिख और बौद्ध धर्म के मानने वाले लोगों को शामिल किया गया, लेकिन अभी तक इस्लाम और ईसाई धर्म मानने वाले जातियों को इसमें शामिल नहीं किया गया। मुसलमानों में कम से कम पंद्रह ऐसी जातियां हैं जिन्हें अनुसूचित जाति का दर्जा मिलना चाहिए। मुसलमानों में जो पिछड़ी जातियां हैं उन्हें ओबीसी कैटेगरी में रखा गया है, लेकिन उससे हलाल खोर जैसी जातियों के लोगों को कोई फायदा नहीं मिलता, जबकि उनका पिछड़ापन हिंदू दलितों जैसा ही है। न सिर्फ अनुसूचित जाति बल्कि अनुसूचित जनजाति में भी कोई मुसलमान नहीं आता। हिंदुओं में मीना जाति अनुसूचित जनजाति में आती है और उसे आरक्षण मिलता है। वहीं मुसलमानों में उसी से मिलती जुलती मेव जाति को अनुसूचित जनजाति का आरक्षण नहीं मिलता, उसे ओबीसी का दर्जा दिया गया है। हालांकि यह बात भी सच है कि पूरे भारत में कहीं-कहीं मुसलमानों की कुछ एक जातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा भी मिला हुआ है। सवाल नंबर तीन, मुसलमानों में जाति प्रथा कैसे आई? तो कुछ लोगों का मानना है कि भारतीय समाज की सामाजिक संरचना के मूल में जाति व्यवस्था है। ये सभी धर्मों में पाई जाती है। वर्ण व्यवस्था की बात हिंदू धर्म ग्रंथों में देखने को मिलती है, लेकिन इस्लाम के मूल में ये नहीं मिलता। भले ही वर्ण व्यवस्था इस्लाम में ना हो, लेकिन भारतीय मुसलमान के समाज को देखें तो उनमें जाति व्यवस्था दिखती है। समाजशास्त्री प्रोफेसर इम्तियाज अहमद बताते हैं कि इस्लाम धर्म जब तुर्की और ईरान होते हुए हिंदुस्तान पहुंचा तो उसमें एक प्योरिफिकेशन आ चुका था, और जब ये धर्म हिंदू जाति प्रथा के संपर्क में आया तो इसे और भी ज़्यादा मजबूती मिल गई। वहीं प्रोफेसर तनवीर फजल इसके पीछे कुछ दूसरे कारण भी बताते हैं। वे कहते हैं कि धर्म परिवर्तन के समय लोग अपने साथ अपनी अपनी जातियां भी लेकर आए। इस्लाम धर्म अपनाने के बाद भी उन्होंने जाति को नहीं छोड़ा। उत्तर प्रदेश के जिस राजपूतों ने मुस्लिम धर्म अपनाया, वे अभी भी अपने नाम के साथ चौहान लिखते हैं, खुद को राजपूत मानते हैं। साथ में यह भी माना जाता है कि जो तुर्क, मुगल और अफगान भारत में आए, उन्होंने अपने लोगों को शासन व्यवस्था में ऊंचा स्थान दिया और यहाँ के लोगों को नीची निगाहों से देखा। इन सब बातों से एक बात तो साफ है कि इस्लाम भले कहे कि इस्लाम में ऊंच नीच jaat pat नहीं है, बट जमीनी सच्चाई में jaat pat मौजूद है। मेरी राय में jaat pat होने से कोई बुराई नहीं है किसी भी कौम में, बट मतभेद नहीं होना चाहिए। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए।